आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली 11.1 के प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न नंबर एक है, निम्नलिखित में से समान पदों को छांटिए। तो हमें छांटना है कि कौन-कौन से समान पद हैं। तो हम जानते हैं कि समान पद वे होंगे जिनमें चर समान होंगे और साथ ही उनका घात भी समान होगा। तो यहाँ हम देख रहे हैं पहला नंबर है बारह एक्स वाई, ये एक हो गया। अब इसके बाद एक्स वाई कहाँ कहाँ है, यहाँ तो एक्स है सिर्फ, तो चर समान नहीं है। ये देखिए यहाँ है एक्स वाई, तो ये हो गया एक समान पद, ये हो गया एक, ये हो गया। फिर यहाँ देख रहे हैं ये एक्स स्क्वायर है, तो ये चर समान नहीं हुआ। फिर यहाँ देख रहे हैं ये, तो ये पद भी समान हो गया। इसके बाद ये सातवां नंबर, तो ये पहला, तीसरा, पांचवा और सातवां, ये समान पद है। अब इसके बाद प्रश्न संख्या दो देख रहे हैं, निम्नलिखित व्यंजकों का संख्यात्मक पूर्णांक लिखिए। पहला नंबर है माइनस टू एक्स स्क्वायर, तो इसका संख्यात्मक पूर्णांक यानी चर का गुना किस संख्या से हुआ है, तो ये है माइनस दो, ये माइनस दो। यहां देख रहे हैं ये क्या होगा तेरह, यहां माइनस सात, यहां चार बटा पांच, और यहां क्या है एक है। और सॉरी इसके फिर से लिखता हूं, तिरछा हो गया है वन, ठीक है। और यहां माइनस दो बटा तीन। अब है तीसरा नंबर, निम्नलिखित में से एक पद, द्विपद एवं त्रिपद को छांट कर लिखिए। तो देखते हैं कौन कौन सा एक पद है, कौन द्विपद है और कौन त्रिपद है। तो एक पद उसे कहेंगे जिसमें एक पद हो, द्विपद यानी दो पद हो और त्रिपद यानी तीन पद हो। तो ये पहला नंबर देख रहे हैं, इसमें कितने पद हैं, एक पद ये हो गया, एक पद ये हो गया, यानी कितने पद हो गए, दो पद। तो इसे हम कहेंगे द्विपद, ये द्विपद। यहां पर एक ही पद है तो ये हो गया एक पद। आ, तीसरा नंबर देखिए यहां कितने पद हो गए, एक दो तीन, तो ये हो गया त्रिपद।
यहाँ एक दो द्विपद, ये हो गया द्विपद। और यहाँ देखिए एक दो तीन यानी त्रिपद। यहाँ एक ही पद है तो ये हो गया एक पद, और यहाँ पर ये भी एक पद हो गया, एक पद, और यहाँ ये दो पद यानी द्विपद, और यहाँ पर एक दो तीन यानी त्रिपद, और यहाँ एक दो द्विपद। अब यहाँ चौथा नंबर है हमारा है, निम्नलिखित में समान और असमान पद युग्म बताइए। यानी यहाँ दो दो व्यंजक दिए हुए हैं, तो कौन सा युग्म समान है और कौन सा असमान पद है। तो यहाँ देख रहे हैं कि ये इस युग्म में पहले वाले प्रश्न का ये जो युग्म है, यहाँ चर x है और यहाँ एक्स वाई है, तो क्या ये समान है ये दोनों पद? नहीं, ये असमान है, तो ये हो गया असमान। इसके बाद ये दूसरा देख रहे हैं, तो यहाँ देख रहे हैं चर ए स्क्वायर है, यहाँ भी ए स्क्वायर है, अर्थात ये समान है, ये इसमें दोनों व्यंजक समान है। यहाँ एक्स स्क्वायर वाई और ये भी एक्स स्क्वायर वाई, तो ये भी समान हो गया। यहाँ ए बी और ये भी ए बी, ये भी समान है। यहाँ पी क्यू स्क्वायर और पी क्यू स्क्वायर ये भी समान है, और ये X Y Z, X Y Z ये भी समान हो गया। तो हम प्रश्न संख्या चार में देख रहे हैं, सिर्फ ये पहला वाला असमान है, बाकी तो सारे आ, समान है। प्रश्न संख्या पांच, जोड़िए, इन व्यंजकों को हमें जोड़ना है। तो हम लोग जानते हैं कि हम लोग दो तरीके से जोड़ते हैं, एक हॉरिजॉन्टल मेथड यानी क्षैतिज मेथड और दूसरा है कॉलम मेथड यानी स्तंभ मेथड। तो अभी हम ये पांचवें नंबर को मैं क्षैतिज विधि से जोड़ रहा हूं। तो मैं इसका पांचवा का ये आठवां नंबर प्रश्न ले रहा हूं। Two n square minus one, four m n minus n square और minus n square plus m n minus five, इसे जोड़ना है। तो आइए इन तीनों को जोड़ते हैं, two n square minus one, ये plus four m n minus n square और ये plus minus n square plus m n minus five. इस बार ब्रैकेट हटाएंगे, two n square minus one plus four m n minus n square, ये प्लस माइनस माइनस ही रहेगा, तो ये minus n square plus m n और माइनस फाइव। अब हम देख रहे हैं आ, कि कहीं कुछ कैंसिल होने लायक है, तो यहाँ तो अभी कुछ नज़र नहीं आ रहा है। तो अब हम एक तरह के पद को यानी समान पद को एक जगह लिखेंगे, इससे हमें सुविधा होगी। तो ये टू एन स्क्वायर और एन स्क्वायर यहाँ पर है और यहाँ पर है, minus n square minus n square. इसके बाद इसको लेते हैं प्लस फोर एम एन और उसके बाद ये है plus m, plus m n, sorry plus m n. अब इसके बाद ये माइनस वन और माइनस पाँच। हमने यहाँ से लिखा है ये समान पदों को एक साथ, तो हमें एक सावधानी रखना है कि इससे हम गिन के देख लेंगे कहीं कुछ छूट तो नहीं गया है। पदों को गिन के देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ देख रहे हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो ये बराबर आ गए, इसका मतलब हमारा कुछ छूटा हुआ नहीं है। अब ये टू एन स्क्वायर और ये minus n square minus n square ये जुड़ जाएंगे तो ये हो जाएंगे माइनस टू एन स्क्वायर। यहाँ फोर एम एन और प्लस एम एन ये हो गया फाइव एम एन और माइनस वन और माइनस फाइव ये हो गया माइनस सिक्स। अब यहां पर देख रहे हैं ये टू एन स्क्वायर इसका चिन्ह है प्लस और यहाँ टू एन स्क्वायर इसका चिन्ह है माइनस, तो ये दोनों कैंसिल हो गया, तो हमारा आंसर आ गया five m n minus six. अब हम छठा नंबर आ, सवाल लेंगे। पांचवा नंबर का बाकी जो प्रश्न है आप इसी तरह से हल करेंगे। प्रश्न संख्या छह में देख रहे हैं कि निम्नलिखित निम्न बहुपदों को स्तंभ में लिखकर जोड़िए। स्तंभ में लिखकर जोड़ना है। ये हमने क्षैतिज विधि से किया था, ये स्तंभ विधि से करना है। तो आइए पहला नंबर प्रश्न को लेता हूं। पहला नंबर प्रश्न, यहाँ तीन व्यंजक है, एक, दो और तीन। इसे क्षैतिज में लिखते हैं। थ्री सॉरी क्षैतिज नहीं, स्तंभ में लिखेंगे। Three x square minus x y plus two. अब दूसरा है एक्स वाई माइनस वन, तो हम यहां लिखेंगे इसको एक्स वाई, यानी समान पदों को एक एक के नीचे एक लिखेंगे, माइनस वन। अब तीसरा है एक्स स्क्वायर, तो यहां पर यहां लिखेंगे इसके नीचे x square plus two x y plus two. अब स्तंभ विधि में मैं इस तरह से लाइन देते हैं, ये प्लस हो गया, तो इसका भी चिन्ह प्लस है, इसका भी चिन्ह प्लस, ये थ्री एक्स स्क्वायर है, ये वन एक्स स्क्वायर है, तो ये हो गया फोर एक्स स्क्वायर। अब यहां देख रहे हैं माइनस एक्स वाई है और ये प्लस एक्स वाई है, ये भी प्लस एक्स वाई है, प्लस टू एक्स वाई है, तो ये और ये दो तो कैंसिल हो जाएगा, तो बच जाएगा हमारा two x y plus two x y. यहां देख रहे हैं ये plus two minus one plus two, तो ये हो गया दो दो चार और एक घट गया, तो इससे प्लस ये थ्री हो गया। तो स्तंभ मेथड मेथड में हम लोग इसी तरह से इसको जोड़ते हैं। प्रश्न संख्या सात, क्या व्यंजक x square minus x y plus one और minus three x square plus three x y plus five के योगफल minus two x square plus two x y plus six है, जांचिए। तो इन दोनों का योगफल क्या ये वाला व्यंजक है या नहीं, ये जांचना है। तो हम लोग इन दोनों को जोड़कर देखते हैं। क्षैतिज विधि से मैं जोड़ रहा हूं, x square minus x y plus one और plus minus three x square plus three x y plus five. अब ब्रैकेट हटा रहा हूं, x square minus x y plus one और ये ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, हाँ हाँ ये वन के बाद प्लस माइनस माइनस हो गया, ये three x square plus three x y और प्लस फाइव। अब एक तरह के पदों को यानी समान पदों को एक जगह लिखते हैं, x square minus three x square, ये और ये हो गया, इसके बाद माइनस एक्स वाई और plus three x y plus one plus five.
तो x square minus three x square, तो ये हो गया माइनस टू एक्स स्क्वायर, और ये minus x y plus three x y, तो ये हो जाएगा प्लस टू एक्स वाई, और प्लस वन प्लस फाइव, ये प्लस सिक्स आ गया। तो देखिए जो यहाँ दिया हुआ था व्यंजक वही व्यंजक आ गया। तो ये क्या हो गया, आ, इसलिए आ, व्यंजक व्यंजक x square minus x y plus one और minus three x square plus three x y plus five का योगफल minus two x square plus two x y plus six है। ये हो गया हमारा प्रश्न संख्या आठ, घटाइए। तो यहाँ चार प्रश्न दिया हुआ है, इसमें जो सबसे बड़ा दिख रहा है चौथा नंबर प्रश्न, उसे मैं हल कर रहा हूं। तो इसे मैं क्षैतिज विधि से घटाऊंगा। तो ये है three a b minus two a square minus two b square minus five a square minus seven a b plus five b square. अब इस स्टेप में इसका ब्रैकेट हटा रहे हैं, तो ये हो जाएगा three a b minus two a square minus two b square minus five a square, और जब ब्रैकेट से पहले माइनस होता है और ब्रैकेट हटा, हटाते हैं तो अंदर का जो चिन्ह होता है वो बदल जाता है। तो ये माइनस था, ये हो जाएगा plus, plus seven a b, और ये प्लस माइनस हो जाएगा फाइव बी स्क्वायर। अब समान पदों को हम एक जगह लिख रहे हैं, तो ये थ्री ए बी और फिर ए बी वाला कौन सा है, यहाँ है plus seven a b, plus seven a b. अब ये माइनस टू ए स्क्वायर और ये फिर माइनस फाइव ए स्क्वायर, इधर है minus two b square minus five b square. Three a b plus seven a b, ये क्या हो गया, ये टेन ए बी। इसके बाद ये माइनस टू ए स्क्वायर और माइनस फाइव ए स्क्वायर, तो ये हो जाएगा माइनस सेवन ए स्क्वायर, और minus two b square minus five b square, तो ये हो गया माइनस सेवन बी स्क्वायर। इसे थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं, तो ये minus seven a square minus seven b square plus ten a b, ये घटाने के बाद हमारा आ गया व्यंजक।
प्रश्न संख्या नौ, three x plus two y और x square minus x y plus three के योगफल में से x square minus two x y plus y square घटाना है। तो पहले इन दोनों को हम जोड़ेंगे, इन दोनों व्यंजक को। तो आइए इसे जोड़ते हैं। Three x plus two y plus x square minus x y plus three. अब ब्रैकेट हटाते हैं तो three x plus two y plus x square minus x y plus three. अब पहले की तरह एक तरह के व्यंजक अर्थात एक समान पदों को एक जगह लिखते हैं। तो ये थ्री एक्स और कोई एक्स है, एक्स वाला कोई नहीं है, तो ये अब है इसके बाद टू वाई और ये प्लस एक्स स्क्वायर और माइनस एक्स वाई प्लस थ्री, अर्थात यहाँ सारे पद अलग अलग हैं, कोई समान नहीं है। अब इससे हमें ये वाला व्यंजक घटाना है, तो घटाते हैं। Three x plus two y plus x square minus x y plus three और ये minus x square plus two x y plus y square बराबर three x plus two y plus x square minus x y plus three minus x square. ये ब्रैकेट से पहले माइनस था तो अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, minus two x y minus y square. यहां देख रहे हैं ये प्लस एक्स स्क्वायर है और ये माइनस एक्स स्क्वायर, तो ये कैंसिल हो गया। अब इसके बाद एक तरह के जो पद हैं यानी समान पद हैं उन्हें एक जगह रखने की फिर कोशिश करते हैं। थ्री एक्स और कोई एक्स है? आ, नहीं है, तो अब ये टू वाई ये भी नहीं है, तो माइनस एक्स वाई, उसके बाद ये माइनस टू एक्स वाई है, माइनस टू एक्स वाई। अब ये है, हाँ, इसके बाद minus y square, minus y square और प्लस थ्री। तो ये थ्री एक्स और ये two y plus two y minus x y minus two x y, तो ये हो गया माइनस थ्री एक्स वाई और ये minus y square plus three. इसे थोड़ा सा रीअरेंज करते हैं, minus y square minus three x y plus three x plus two y plus three. ये हमारा आंसर आ गया।
अब प्रश्न संख्या दस देखते हैं। इसमें क्या है, यदि a बराबर x plus one, b बराबर y minus one और c बराबर x plus y plus one हो तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो इसका मैं पहला प्रश्न लेता हूं, दस का वन, a plus B, तो a का मान हमारा दिया हुआ है x plus one और b का y minus one, तो ये हो गया, ये प्लस वन और ये माइनस वन, ये तो कैंसिल हो गया, तो हमारा आ गया x plus Y. ठीक इसी तरह से इसके जो बाकी प्रश्न हैं उन प्रश्नों को भी हम हल करेंगे।